तो आज की इस वीडियो में जानते है रिकर्षन क्या होता है रिकर्षन एक कोई फ़ंक्शन है वो खुद को कॉल करता हो अगर एक फ़ंक्शन जो खुद को कल करता है उस केस को हम लुग रिकर्षन बोलते हैं तो रिकर्षन में 2 important parts होता है पहला होता है base case और दूसरा होता है recursive case अगर हम लोग कोई function मनाना चाहते हैं जो recursion use कर रहा है मतलब recursion से काम कर रहा है तो ये दो चीज का ध्यान रखना होगा पहला जो है वो है base case और दूसरा जो है वो recursive case base case क्या होता है base case वो case होता है जहां पे हम लोग का recursion break हो जाता है मतलब कि उसके बाद वो case के बाद हम लोग का वापस function call नहीं होगा और recursive case वो case होता है जहां पे हम लोग का function वापस बार-बार call होता है invoke होता हो तो यह जो base case है वो बहुत ही important है क्योंकि अगर base case गलत हो गया मतलब कि तो recursion कभी breaking नहीं होगा उस case में क्या हो जाएगा infinite recursion हो जाएगा और यह हम लोग जानते हैं कि recursion जो होता है वो stack implementation पे है मतलब कि last in first out तो इसी basis पे recursion काम करता है जानते हैं एक example factorial calculate करना है एक number का अगर कोई भी एक number का factorial calculate करना है तो हम लोग उसको iteration से भी कर सकते थे iteration से कैसे करेंगे iteration से हम लोग for example एक loop चलाएं sorry one से one से loop चलाएंगे और एक variable ले लेंगे f जिसमें one stored है one initialized है और f में i को multiply करते जाएंगे तो यह हो गया यह iteration method होगी हम लोग का factorial निकालने का यह बहुत ही simple था और एक चीज़ यूज़ कर सकते हैं हम लोग recursion यूज़ कर सकते हैं factorial calculate करने के लिए तो वो कैसे use करेंगे तो हम उसके लिए function declare करते हैं int fact और इसमें एक argument formal argument input लेते हैं integer n अब इसके लिए हम लोग को दो case जानना बहुत ही ज़रूरी है base case और recursive case तो इस factorial के लिए हम लोग का base case क्या होगा base case होगा कि 0 का factorial 1 होता है इससे नीचे कोई factorial नहीं होता और यह एक अलगी case है 0 का factorial 1 होता है इसलिए हमको क्या करना होगा इसलिए हमको base case में देना होगा मतलब कि अगर कोई user input देता है n में 0 तो हमको क्या output देना है return करना हमको 1 क्योंकि 0 का factorial 1 होता है तो वह हो जाएगा हम लोग का base case तो हम लोग लिखते है base case if n is equal to equal to 0 तो हम लोग को return करना है 1 else हम लोग को recursive case करना है तो recursive case में क्या हमको return करना है return n into fact of n-1 तो हर पर हम function को call करें factorial function को और क्या value दे रहें एक कम करके value को वापस पास कर दें मतलब कि अगर first time 4 था तो second time 3 जाएगा उसके बाद time 2 जाएगा ऐसे करके तो हम लोग जानते हैं यह कैसे काम कर रहा है तो एक example लेते हैं हम लोग n का value 4 लेते हैं तो जब n का value 4 जाएगा fact के पास यह जो function है fact के पास जब n का value 4 जाएगा तो क्या होगा n का 0 के equal है नहीं है तो यह condition satisfy नहीं करेगा तो else part में आएगा जब else part में आएगा तो वो क्या करेगा return करेगा वापस 4 into fact of 3 मतलब की fact of 3 वापस call होगा जब fact of 3 कॉल होगा तो n के पास वापस second time 3 जाएगा तो जब 3 जाएगा तो चेक करेगा वापस क्या 3 जीरे को equal है नहीं है वापस else part में आएगा तो else part में आने के बाद वापस 3 into fact of 2 हो जाएगा तो जब 2 वापस call होगा तो n के पास क्या जाएगा 2 जाएगा तो जब 2 जाएगा तो वापस check करेगा क्या 2 0 की equal है नहीं है तो वापस else में आएगा else में आने के बाद वापस 2 multiply fact of 1 हो जाएगा तो यह 1 वापस call हुआ जब 1 वापस call हुआ तो वापस इस function के पास 1 जाएगा तो जब 1 जाएगा तो वापस 1 check होगा क्या n 1 के equal है नहीं है तो वापस else में आएगा 1 into fact of 0 चल जाएगा 1 into fact of 0 अब जब 0 के साथ call होगा function मतलब कि parameter में जब 0 पास होगा तो क्या होगा n क्या 0 के equal है यह condition satisfy कर गया क्या return किया function 1 return किया अब कोई recursive call नहीं हो रहा है तो यह जो last value था fact of 0 इसका answer कितना है return कितना किया value 1 return किया तो यह total value कितना हो गया 1 into 1 total 1 हो गया यह चीज़ किब call हुआ था जब यह call हुआ था मतलब कि इसका result आया हम लोगा 1 मतलब 2 into fact of 1 हो गया 2 यह कब call हुआ था जब यह call हुआ था तो इसका value हो जाएगा 3 into fact of 2 fact of 2 का value कितना है 2 आया है तो 3 into 2 that is 6 अब यह कब call हुआ था तो जब यह call हुआ था मतलब कि fact of 3 का value is 6 तो 6 into 4 that is 24 तो हम लोग का जो function है fact वो return कर देगा last में यह value तो हम लोग देखें कि जो last में value है था जो last में call हुआ था function fact of 0 वो सबसे पहले solve हुआ क्योंकि यह stack पर काम करता है simply यह last में in हुआ था तो first में out हो गया उसके बाद यह उसके बाद यह उसके बाद यह उसके बाद यह तो हम लोगा function return किया 24 तो यही था आज के class में thank you like share and subscribe my channel for new and latest videos